स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है आज की इस क्लास में। यहाँ पर हम लोग CLASS 07NCERT में चौथा चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है वायु। तो देखिए, वायु की बात करते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, हमारी पृथ्वी चारों ओर से वायु की घनी चादर से घिरी हुई है जिसे वायुमंडल कहते हैं। तो पृथ्वी के चारों ओर जो वायु की चादर है उसे हम क्या बोलते हैं? वायुमंडल बोलते हैं। जैसे हम बोलते हैं कि हमारे वायुमंडल में कौन-कौन सी गैसें हैं। नाइट्रोजन हमारे वायुमंडल में है, ऑक्सीजन हमारे वायुमंडल में है। तो वायुमंडल क्या है? जो हमारी पृथ्वी है, जो हमारी पृथ्वी है तो उसके चारों तरफ क्या है? एक वायु की चादर है, उसी को हम क्या बोलते हैं? वायुमंडल बोलते हैं। पृथ्वी पर सभी जीव जीवित रहने के लिए वायुमंडल पर निर्भर हैं या हमें सांस लेने के लिए वायु प्रदान करता है। हमें वायु कहाँ से मिलती है? वायुमंडल से मिलती है। एवं सूर्य की किरणों के सूर्य की किरणों के हानिकारक प्रभाव से हमारी रक्षा करता है। वायुमंडल क्या करता है? सूर्य से बहुत सारी ऐसी किरणें आती हैं जो वायुमंडल रोक लेता है और उन्हें पृथ्वी तक आने नहीं देता है। वायुमंडल कैसे रोकता है? वायुमंडल में बहुत सारी गैसें हैं, बहुत सारी ऐसी परतें हैं। जैसे ओजोन परत की बात करें तो सूर्य से आने वाली बहुत हानिकारक किरणों को ओजोन क्या करता है? रोक लेता है और पृथ्वी तक उन्हें नहीं आने देता है। ठीक, आपको ये बात पता होनी चाहिए। यदि सुरक्षा यदि सुरक्षा की यह चादर ना हो तो हम दिन के समय सूर्य की गर्मी से तप्त होकर जल सकते हैं एवं रात के समय ठंड से जम सकते हैं। अतः यह वह वायु राशि है जिसने पृथ्वी के तापमान को रहने योग्य बनाया है। तो अगर वायुमंडल ना हो तो दिन में जब धूप होती है, जब सूर्य होता है तो बहुत ही ज़्यादा धूप होगी, हम लोग उससे जल सकते हैं। और जब रात होता है तो रात होने पर तो सूर्य चला जाता है, दिखाई हमें नहीं देता, तो उस समय बहुत ही ज़्यादा ठंडक हो सकती है। लेकिन इस टेम्परेचर को मेंटेन कौन करता है? वायुमंडल मेंटेन करता है। कैसे? क्योंकि जब पृथ्वी ऊष्मा छोड़ती है, ठीक है, शाम के समय हम बोल सकते हैं जब सूर्य चला जाता है, जब पृथ्वी अपनी ऊष्मा छोड़ती है तो उससे वायुमंडल में जो गैसें उपस्थित हैं वो उसे क्या कर लेती हैं? अवशोषित कर लेती हैं। ठीक है, जिससे कि रात के समय बहुत ही ज़्यादा ठंडक नहीं होती। कार्बन डाइऑक्साइड, देखिए यहाँ पर आपसे बताया गया है, कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा को पृथ्वी पर रोककर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करती है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ग्रीन हाउस रिलेटेड क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर, कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा, जो पृथ्वी से ऊष्मा विकिरित होती है, रोककर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करते हैं, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। और इसके अभाव में धरती इतनी ठंडी हो जाती है कि इस पर रहना असंभव होता, किंतु अब जब किंतु जब कारखानों एवं कार के धुएं से वायुमंडल में इसका स्तर बढ़ता है तब इस ऊष्मा के द्वारा पृथ्वी का तापमान बढ़ता है। इसे भूमंडलीय तापन कहते हैं, इसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, इसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तापमान में इस वृद्धि के कारण, तापमान में इस वृद्धि के कारण तापमान पृथ्वी के सबसे ठंडे प्रदेश में जमी हुई बर्फ पिघलती है, जिसके परिणाम स्वरूप समुद्र के जल स्तर में वृद्धि होती है, जिससे तटीय क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। दीर्घ अवधि में इसके कारण जलवायु में अत्यधिक परिवर्तन हो सकता है, जिसके फलस्वरूप कुछ पौधे एवं पशु लुप्त हो जाते हैं। तो क्या होता है, बहुत सारे पौधे और पशु क्या करते हैं, लुप्त हो जाते हैं। आगे देखिए वायुमंडल के संगठन की बात की गई है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन ऐसी दो गैसें हैं जिनसे वायुमंडल का बड़ा भाग बना है। देखिए वायुमंडल में बहुत सारी गैसें हैं, लेकिन जो ज़्यादा परसेंटेज में है वो दो गैसें हैं। पहली गैस है नाइट्रोजन। पहले नंबर पे कौन सी गैस आ रही है? पहले नंबर पे आ रहा है नाइट्रोजन गैस और दूसरे नंबर पे आ रही है ऑक्सीजन गैस। वायुमंडल में कौन कौन सी गैस? एक नाइट्रोजन है या ऑक्सीजन, ये दोनों अधिक मात्रा में है। नाइट्रोजन 78% है, नाइट्रोजन 78% है और ऑक्सीजन 21% है। बाकी एक परसेंट में और सारी गैसें यहाँ पर आती हैं। हाइड्रोजन, हीलियम, ओजोन, आर्गन एवं हाइड्रोजन कम मात्रा में पाई जाती हैं। इन गैसों के अलावा धूल के छोटे-छोटे कण भी हवा में मौजूद रहते हैं। देखिए जैसे वृत्त में आपको इस तरीके से दिखाया गया कि नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है और बहुत सारी गैसें हैं। ठीक है, नाइट्रोजन वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है, सबसे ज़्यादा परसेंटेज में नाइट्रोजन पाई जाती है। जब हम सांस लेते हैं तब फेफड़ों में कुछ नाइट्रोजन भी ले जाते हैं, तो सांस लेते हैं तो नाइट्रोजन गैस आती है और फेफड़ों तक ये गैस जाती है और फिर उसे बाहर निकालते हैं। परंतु पौधों को अपने जीवन के लिए नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है, वे सीधे वायु से नाइट्रोजन नहीं ले पाते। ठीक है, पौधे क्या करते हैं, देखो पृथ्वी पर जो भी जीवित है, जो भी चल रहा है, जो भी जीवित है, ठीक है, सजीव है, वो सांस किसी न किसी तरीके से लेगा। मृदा तथा कुछ पौधों की जड़ों में रहने वाले मृदा तथा कुछ पौधों की जड़ों में रहने वाले जीवाणु वायु से नाइट्रोजन लेकर इसका स्वरूप बदल देते हैं। तो वायु से नाइट्रोजन लेते हैं, वायु से नाइट्रोजन लेते हैं, जिससे पौधे इसका प्रयोग कर सके। ऑक्सीजन वायु में प्रचुरता से मिलने वाली दूसरी गैस है, तो ऑक्सीजन दूसरे नंबर पे गैस है, दूसरे नंबर पे 21% है। कितना है इसका परसेंटेज? इसका परसेंटेज हम बोल देंगे 21% है। मनुष्य तथा पशु सांस लेने में वायु से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार वायु में ऑक्सीजन की मात्रा समान बनी रहती है। यदि हम वृक्ष काटते हैं तो यह संतुलन बिगड़ जाता है। देखिए मनुष्य तथा पशु सांस लेने में वायु से ऑक्सीजन, वायु से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं। वायु से क्या करते हैं? ऑक्सीजन। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। वो क्या करता है? उत्पन्न करते हैं। और मनुष्य और पशु क्या करते हैं? उसे, उसे हम बोल सकते हैं, उसे ऑक्सीजन लेते हैं, ठीक, और पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं, ठीक है। तो वायु में ऑक्सीजन की मात्रा समान बनी रहती है, लेकिन अगर हम पेड़ ज़्यादा काटेंगे तो ऑक्सीजन हमें लेने में दिक्कत होगी। हम बोल सकते हैं कि ये संतुलन क्या होगा? बिगड़ जाएगा, ठीक। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड अन्य महत्वपूर्ण गैस है, अन्य महत्वपूर्ण गैस है। हरे पादप अपने भोजन, भोजन के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं? खाने में भोजन के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं और ऑक्सीजन वापस देते हैं। मनुष्य और पशु कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है।
ये यूपीएससी या कोई भी सिविल एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, तो याद रखना। मनुष्य और पशु कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। मनुष्यों तथा पशुओं द्वारा, मनुष्यों तथा पशुओं द्वारा बाहर छोड़ने वा-, बाहर छोड़े जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पादपों द्वारा प्रयोग की जाने वाली गैस के बराबर है, ठीक। तो पादप जो गैस प्रयोग करते हैं, मनुष्य जो छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वो दोनों क्या होती है, बराबर होती है, जिससे संतुलन बना रहता है। यह संतुलन कोयला तथा खनिज तेल आदि ईंधनों के जलाने से गड़बड़ा जाता है। वे वायुमंडल में प्रतिवर्ष करोड़ों टन कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ोतरी करते हैं। परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ा हुआ आयतन पृथ्वी पर मौसम तथा तथा जलवायु को प्रभावित करता है। लेकिन अगर हम क्या करते हैं, ईंधन में खनिज तेल तथा कोयला इस तरीके से जलाते हैं तो ये संतुलन क्या होता है, गड़बड़ हो जाता है। जो बैलेंस बना रहता है ये क्या होता है, ये गड़बड़ हो जाता है, ठीक है। देखिए इसके बाद आपसे बताया गया है वायुमंडल की संरचना। अब वायुमंडल कैसे बना है, कौन-कौन सी परतें हैं, तो देखिए यहाँ पर पांच पॉइंट आपको याद रखने। सबसे पहले होगा क्षोभ मंडल, फिर होगा समताप मंडल, तीसरा होगा मध्य मंडल और बाह्य मंडल और बहिर्मंडल। बहिर्मंडल को NCERT में बहिर्मंडल बोला गया है, बाकी सभी बुकों में इसे आयन मंडल भी बोलते हैं, ठीक। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर फिगर में बात करेंगे। सबसे पहले क्या है, क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल, जिस क्षोभ मंडल में क्या है, माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट क्षोभ मंडल में ये क्षोभ सीमा है, मतलब यहाँ से क्षोभ मंडल खत्म, ठीक। उसके बाद क्या आ जाएगा, समताप मंडल। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ओजोन किस मंडल में है, तो आप क्या बताएंगे, समताप मंडल में। समताप मंडल में हवाई जहाज वगैरह समताप मंडल में होंगे, ठीक है। ये समताप सीमा है, समताप हो गया ना, यहाँ तक ये समताप मंडल हम इसे बोल सकते हैं, ठीक है। ये क्या है, ये पूरा ये समताप सीमा इसके ऊपर बनी गई ना, तो यहाँ तक समताप मंडल, ठीक है, समझ में आ रहा। समताप मंडल के ऊपर मध्य मंडल होगा, मध्य मंडल है, ये क्या है, मध्य मंडल है। और उसके बाद सबसे ऊपर क्या है, बाह्य मंडल, और बाह्य मंडल के बाद बहिर्मंडल। सबसे आखिरी मंडल कौन सा है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो आप बोल सकते हैं आयन मंडल, या ये पूछा जा सकता है आयन मंडल को और किस नाम से जाना जाता है, तो बहिर्मंडल। आयन मंडल और बहिर्मंडल एक ही बात होते हैं। अब देखिए उसके बाद आपको ये यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, मंडल की परतें दी गई हैं, ठीक है। ये ऊंचाई देखिए आप इस तरीके से दी गई। आप सबसे पहले मैं एक एक मंडल की बात करते हैं। सबसे पहला जो मंडल है क्षोभ मंडल, ठीक है, ये वायुमंडल की बहुत महत्वपूर्ण परत है और इसकी ऊंचाई लगभग कितनी रहती है, तेरह किलोमीटर। तेरह किलोमीटर आपको याद रखना है, तेरह किलोमीटर होती है। कितनी होती है ऊंचाई, तेरह किलोमीटर। हम इसी मंडल में मौजूद वायु में सांस लेते हैं, जो कहाँ पर, ये क्षोभ मंडल में ही जो होगी वहीं से तो सांस लेंगे हम, सांस लेने बहिर्मंडल थोड़ी ना चले जाएंगे। तो इसी मंडल में हम इसी मंडल में मौजूद वायु से वायु में सांस लेते हैं। मौसम की लगभग सभी घटनाएं, वर्षा, कोहरा, ओला वर्षण इसी परत में होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए वर्षा की घटना किस मंडल में होती है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, या तेरह किलोमीटर ऊंचाई किस मंडल की है, तो क्षोभ मंडल की। या आपसे पूछ लिया जाए सबसे महत्वपूर्ण मंडल कौन सा है, ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण परत कौन सी है वायुमंडल की, तो आप क्या बताएंगे, क्षोभ मंडल। क्या बताएंगे, क्षोभ मंडल सबसे महत्वपूर्ण परत है। इसके बाद हम बात करते हैं समताप मंडल। तो देखिए क्षोभ मंडल के ऊपर क्या होता है, समताप मंडल। इसकी ऊंचाई उसकी तेरह थी, इसकी कितनी है, पचास किलोमीटर। पचास किलोमीटर की ऊंचाई है, पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक ये फैला हुआ है। इसकी हम ऊंचाई कितनी बोलेंगे, पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। या परत यह परत बादलों एवं मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है, ठीक है। यह परत, ध्यान दीजिए कि यह परत बादल एवं मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है, मतलब इसमें बादल और मौसम संबंध से किसी भी तरह से रिलेटेड नहीं है। इसके फलस्वरूप यहाँ की परिस्थितियाँ हवाई जहाज़ उड़ाने के लिए आदर्श होती है। तो हवाई जहाज़ इसी मंडल में उड़ाया जाता है ना, हवाई जहाज़ उड़ाने के लिए ये मंडल होता है। हम समताप मंडल को बोल सकते हैं हवाई जहाज़ के लिए। समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें ओजोन गैस की परत होती है। यह परत सूर्य से आने वाली हानिकारक गैसों से हमारी रक्षा करती है। तो ओजोन गैस, ओजोन गैस नाम याद कर लीजिएगा, ओजोन गैस की परत है जो सूर्य से आने वाली बहुत सारी हानिकारक किरणों से हमें बचाता है, बहुत सारी हानिकारक किरणों से हमें बचाता है। अब देखिए समताप मंडल की अगर हम बात करें तो हमने क्या-क्या सीखा समताप मंडल के बारे में। सबसे पहले ये दूसरी परत है, पहली क्षोभ मंडल है, उसके बाद समताप मंडल। सबसे पहला हमने क्या सीखा है कि ये दूसरी परत है, फर्स्ट पॉइंट हो गया, ठीक है। सेकेंड पॉइंट हमने सीखा कि ये पचास किलोमीटर की पचास किलोमीटर की हाइट है, पचास किलोमीटर की हाइट है। तीसरा कि मौसम संबंधी घटनाएँ इसमें नहीं होती, मौसम संबंधी घटनाएँ इसमें मुक्त होती हैं। चौथा कि ये हवाई जहाज़ उड़ाने के लिए महत्वपूर्ण है, हवाई जहाज़ उड़ाने के लिए महत्वपूर्ण है। पांचवा जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है ओजोन परत, ओजोन परत इसी में है, ओजोन परत इसी में हम बोलेंगे, ओजोन परत इसी में है, ठीक है। तो उसके बाद थर्ड आते हैं मध्यमंडल। मध्यमंडल में क्या क्या बताया गया है, देखिए मध्यमंडल में सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है, ये तीसरी परत है। कौन सी परत है, ये तीसरी परत है। सबसे पहली क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, अब मध्य मंडल, ठीक है। और इसकी ऊंचाई कितनी है, 80 किलोमीटर। ऊंचाई कितनी है, 80 kilometre, eight zero eighty kilometre. कितनी है ऊंचाई इसकी, 80 किलोमीटर। इसकी ऊंचाई कितनी है, 80 किलोमीटर। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। तो उल्कापिंड क्या करते हैं, अगर इस परत में आएंगे तो जल जाएंगे। उल्कापिंड यहाँ पर आने पे जल जाते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है उल्कापिंड, उल्कापिंड किस परत में आने पे जल जाते हैं, तो मध्यमंडल, मध्यमंडल में आने पे। वायुमंडल के किस परत, वायुमंडल में पूछा जा सकता है कि किस परत में, तो आपको पता होना चाहिए मध्यमंडल में। मध्यमंडल में आने पर उल्कापिंड जल जाएंगे। उल्कापिंड क्या करेंगे, जलने लगेंगे। क्या करेंगे, जल जाएंगे, जल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपसे बताया गया है बाह्य वायुमंडल। बाह्य वायुमंडल, बाह्य वायुमंडल क्या है, बाह्य वायुमंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान अत्यधिक तीव्रता से बढ़ेगा, तापमान अत्यधिक तीव्रता से बढ़ेगा। आयन मंडल इस परत का एक भाग है, तो आयन मंडल भी इसी में आ जाता है, जिसे हम बहिर्मंडल बोलते हैं। या 80 से 400 किलोमीटर है, 80 से 400 किलोमीटर, 80 से 400 किलोमीटर, ठीक है। तो आपको हाइट याद रखनी है, 80 से 400 किलोमीटर तक फैला है। रेडियो संचार, रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग होता है। किस लिए, रेडियो संचार के लिए। वास्तव में पृथ्वी से प्रसारित, जो पृथ्वी से रेडियो तरंगे इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती है, तो यहाँ पर जाने पर क्या होता है, फिर से परिवर्तित हो जाती है। लास्ट जो आज से बताया गया है बहिर्मंडल। बहिर्मंडल बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए लाइक शेयर आप करते रहिए, चीज़ें आपको समझ में आएंगी, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप वीडियो को दोबारा देखिए, और इस वीडियो को तो आप कम से कम दो बार देखिएगा ही। बहिर्मंडल बताया गया है वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत, जिसे आयन मंडल भी बोला जाता है। बहुत सारी जगहों पर, बहुत सारी बुकों में आयन मंडल बोला गया है, लेकिन NCERT ने बहिर्मंडल बोला है।
NCERT ने बहिर्मंडल बोला है वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को। वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत सबसे ऊपरी है, लास्ट परत, इसे बहिर्मंडल के नाम से जानते हैं। वायुमंडल की पतली परत होती है, पतली परत होती है, हल्की गैसें हीलियम एवं हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती रहती हैं, ठीक है, अंतरिक्ष में हीलियम और हाइड्रोजन यहीं से तैरती रहती हैं। बहिर्मंडल के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है इतना, लेकिन बताया गया है कि ये सबसे आखिरी परत है, सबसे ऊपरी परत है और बहुत ही पतली है, बहुत ही पतली है, बहुत ही पतली है। तो इस तरीके से आपको ये बातें बताई गई हैं। इसके बाद आपको टॉपिक बताया जा रहा है मौसम एवं जलवायु। मौसम एवं जलवायु, तो देखिए मौसम क्या है। वायुमंडल की प्रत्येक घंटे, वायुमंडल की प्रत्येक घंटे तथा दिन प्रतिदिन की स्थिति होती है। वायुमंडल की प्रत्येक घंटे तथा दिन प्रतिदिन की स्थिति को मौसम कहते हैं, मौसम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको बताया गया है मौसम नाटकीय रूप से, नाटकीय रूप से दिन प्रतिदिन बदलता है, किंतु दीर्घकाल में किसी स्थान का औसत मौसम, ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट है, दीर्घकाल में किसी स्थान का औसत मौसम उस स्थान की जलवायु बताता है, जलवायु जिसे हम बोलते हैं। दीर्घकाल में किसी स्थान का औसत मौसम मतलब दीर्घकाल समझ रहे हैं आप, दीर्घ समय में, ठीक है, औसत मौसम क्या करता है, उस स्थान की जलवायु बताता है। हम बताते हैं कि यह क्या है, जलवायु। यहाँ पर देखिए कुछ इंपॉर्टेंट दिया गया है कि सूर्य की ऊर्जा, ठीक है, सूर्य की ऊर्जा देखिए इतनी बोली गई है, ठीक है, भाग का केवल एक भाग दो अरबवां भाग ही प्राप्त होता है, ठीक है, तो एक बटे दो अरब हम कर दे तो उतना भाग हमें सूर्य से प्राप्त होता है। कितना, एक बटे दो अरब, दो अरबवां भाग ही हमें पृथ्वी पर प्राप्त होता है। तापमान आपसे बताया गया है, तापमान के बारे में क्या बताया गया है ध्यान दीजिएगा। वायु में मौजूद ताप, वायु में मौजूद ताप एवं शीतलता के, शीतलता के परिमाण को तापमान कहते हैं। वायु में मौजूद ताप एवं शीतलता के परिमाण को तापमान कहते हैं। वायुमंडल का तापमान केवल दिन और रात में ही नहीं बदलता, वायुमंडल का तापमान केवल दिन और रात में ही नहीं बदलता, बल्कि ऋतुओं के अनुसार भी बदलता है, बल्कि ऋतुओं के अनुसार भी बदलता है। शीत ऋतु की अपेक्षा, शीत ऋतु की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु ज़्यादा गर्म होती है, ग्रीष्म ऋतु ज़्यादा गर्म होती है, ठीक है। इसके बाद देखिए आपसे आपतन बताया गया है, आपतन बताया गया कि आपतन की घटना क्या है। तो देखिए आपतन बताया गया, आपतन एक महत्वपूर्ण कारक है, आपतन एक महत्वपूर्ण कारक है। सूर्य से आने वाली, सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा, सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है, जिसे पृथ्वी रोक लेती है, आपतन कहलाती है, आपतन कहलाती है। सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा, सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है, आपतन कहलाती है, आपतन कहलाती है, आपतन कहलाती है। अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताई गई है। तापमापी, तापमापी क्या करता है, तापमान मापता है। वायु माप, वायु दाब मापी क्या करता है, वायु दाब नापता है, वायु दाब नापता है, ठीक है। वर्षा मापी क्या करता है, वर्षा मापता है। और वायु वात दिग्दर्शी, वाक वात दिग्दर्शी क्या करता है, जो वायु है, पवन है, उसकी दिशा को पता करता है। क्या करता है? पवन की दिशा को पता करता है, पवन की दिशा को पता करता है। आपतन सूर्य सूर्य तप की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, क्योंकि आपको पता है ध्रुवों पर सूर्य की रोशनी तिरछी पड़ती है, इसलिए तापमान उसी प्रकार घटता है। ठीक है, इसलिए तापमान इसी प्रकार घटता है। यदि पृथ्वी का तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है तो यह तो यह इतनी गर्मी हो जाएगी, तो यह इतनी गर्मी हो जाएगी कि यहाँ कुछ फसलें नहीं उग सकेंगी। गाँव की अपेक्षा नगरों का तापमान बहुत अधिक होता है। दिन के समय में एशाफ्लेट से बनी सड़कें एवं धातु और कंक्रीट से बने भवन गर्म हो जाते हैं। रात के समय यह ऊष्मा मुक्त हो जाती है। नगर की भीड़ वाले ऊंचे भवन गर्म वायु को रोक लेते हैं, जिससे नगरों का तापमान बढ़ जाता है, नगरों का तापमान बढ़ जाता है। तापमान को माप मापने की मानक इकाई डिग्री सेल्सियस है। किसमें नापते हैं? डिग्री सेल्सियस, डिग्री सेंटीग्रेड में भी चेक कर सकते हैं। इसका आविष्कार क्यों डिग्री सेल्सियस बोला जाता है? क्योंकि एंड्रस सेल्सियस ने ही इसका आविष्कार किया है। एंड्रस सेल्सियस ने ही इसका आविष्कार किया है। किसने किया है? एंड्रस सेल्सियस। एंड्रस सेल्सियस ने इसका आविष्कार किया है। सेल्सियस पैमाने पर जल जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है। जल कब जमता है? जीरो डिग्री सेल्सियस पर। और सौ डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। सौ डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। वायु दाब की बात करी गई है, वायु दाब की बात करी गई, पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब। आपको ये भी पता होना चाहिए, पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब वायु दाब कहलाता है। पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब वायु दाब कहलाता है। वायु दाब की डिफिनीशन क्या बताई गई? पृथ्वी की सतह पर, पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा, पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब वायु दाब कहलाता है। चांद पर वायु नहीं है, आपको पता होना चाहिए, चांद पर वायु नहीं है। एतुआ यहाँ वायु दाब भी नहीं है, वहां पर वायु दाब भी नहीं है। जब वायु भी नहीं है तो वायु दाब भी नहीं हुआ। अंतरिक्ष यात्री जब चांद पर जाते हैं तो वे विशेष रूप से सुरक्षित हवा से, विशेष रूप से सुरक्षित हवा से भरी हुई अंतरिक्ष पोशाक पहनते हैं। अंतरिक्ष पोशाक पहन के जानते हैं जिसमें हवा होती है ना, क्योंकि वायुदाब जरूरी है। यदि वे इस अंतरिक्ष पोशाक को ना पहने तो अंतरिक्ष यात्रियों के शरीर द्वारा विपरीत बल लगने के कारण उनकी रक्त शिराएं फट सकती हैं। रक्त, रक्त शिराएं क्या होंगी? फट सकेंगी, क्योंकि वायु दाब जब होगा तो वही क्या करेगा? बैलेंस करेगा। ठीक है, रक्त शिराएं फट सकती हैं, जिससे अंतरिक्ष यात्री रक्त स्रावित हो सकते हैं, अंतरिक्ष यात्री रक्त स्रावित हो सकते हैं और खून बहने लग सकता है। ठीक है, वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर दाब तेजी से गिरने लगता है। ठीक है, पहाड़ों पे अगर आप चढ़ेंगे तो दाब क्या करेगा? घटेगा। दाब क्या करेगा? घटेगा। समुद्र स्तर पर वायु दाब सर्वाधिक होता है। समुद्र का जो लेवल होता है, जो बेस होता है, वहां पर सबसे ज़्यादा होता है। ऊंचाई पर जाने पर यह घटेगा। वायु दाब का क्षैतिज वितरण, वायु दाब का क्षैतिज वितरण किसी स्थान पर उपस्थित वायु के ताप द्वारा प्रभावित होता है। ठीक है, तो क्षैतिज वितरण जो है किसी स्थान पर उपस्थित वायु के ताप द्वारा प्रभावित होगा। अधिक तापमान वाले क्षेत्रों में वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, गर्म होकर ऊपर उठती है या निम्न दाब क्षेत्र बनाता है। निम्न दाब बादल युक्त आकाश एवं नम मौसम के साथ जुड़ा होता है। ठीक है, तो ये बातें आपसे बताई गई। इसके बाद आपको पता होना चाहिए वायु सदैव, इसे आप नोट भी करेंगे, वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से, वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर गमन करता है। वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से, वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर गमन करता है। ठीक है, हम बोल सकते हैं high pressure to low pressure, high pressure to low pressure. इस तरीके से आप नोट कर सकते हैं कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हमेशा जाता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाता है। पवन का नाम, पवन का नाम उसके आने की दिशा के आधार पर निर्धारित होता है। उदाहरण के लिए पश्चिम से आने वाली पवन को पश्चिम पछुआ पवन कहते हैं, पछुआ पवन कहते हैं। ठीक है, पवन के बारे में देखिए क्या बताया गया है, डिफिनीशन क्या बताई गई है पवन की। उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को, उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं, पवन कहते हैं। ठीक है, तो पवन के बारे में आपको ये बताया गया। अब देखिए पवन कितने प्रकार की होती है। एक होती है अस्थायी पवन, एक होती है अस्थायी पवन, क्या बोलते हैं अस्थायी, एक होती है मौसमी पवन और एक होती है स्थानीय पवन। अस्थायी पवन है व्यापारिक, व्यापारिक पश्चिमी, देखिए व्यापारिक पश्चिमी और पूर्वी पवने अस्थायी पहन पवने, इन्हें क्या बोला जाता है अस्थायी पवने, इन्हें हम अस्थायी पवने बोलते हैं। ये वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती हैं। ठीक है, वर्ष भर चलती हैं और एक निश्चित दिशा में चलती है, वर्ष भर होंगी, निश्चित होंगी, एक अस्थायी रूप से हैं, अस्थायी रूप से इन्हीं लिए अस्थायी पवने बोलते हैं। व्यापारिक पवन, पश्चिमी पवन और पूर्वी पवने। ये पवने मौसमी पवने की बात करी गई, ये पवने विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवने। ठीक है, मौसमी पवन का मतलब देखिए आप शब्द से ही समझिए, मौसमी पवन का मतलब उनका एक मौसम होता है। ये पवने विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती रहती है। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवन। ठीक है, मानसूनी पवन, मौसमी पवन का क्या मतलब, वो एक मौसम होता है, जैसे भारत की जो मानसूनी पवनें होती, जो मानसूनी पवनें होती। देखिए व्यापारिक पवन, व्यापारिक पवनों के बारे में आपको बताया गया है ना, व्यापारिक पवने हैं ये, क्या है व्यापारिक पवने। ठीक है, ये पछुआ पवन, सनातन पछुआ पवन। ठीक है, ध्रुवी पूर्व, ध्रुव, ध्रुवी पूर्वी पवन। ठीक है, ध्रुवी पूर्वी पवन, और यहाँ पर उच्च दाब होगा, यहाँ पर भी उच्च दाब होगा। ठीक है, स्थानीय पवने, ये पवने किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती। उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर। क्या आपको भारत के उत्तरी क्षेत्र की गर्म और शुष्क स्थानीय पवन याद है, जिसे लू कहते हैं, उसे क्या बोला जाता है, लू बोला जाता है। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था, क्या बोलते हैं उसे, हम लू बोलते हैं, लू बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको बताया गया आर्द्रता, आर्द्रता के बारे में आपको बताया गया आर्द्रता क्या है। तो देखिए वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को क्या कहते हैं, आर्द्रता कहते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर वर्षा के बारे में बताया गया, तो एक तरीके से चक्रवाती वर्षा है। ये क्या है, चक्रवाती वर्षा है। ये पर्वतीय वर्षा है, क्या है, पर्वतीय वर्षा। और तीसरी है संवहनी वर्षा, संवहनी वर्षा। ठीक है, संवहनी वर्षा इसे बोलते हैं, संवहनी वर्षा। अब देखिए इसके बारे में यहाँ पर क्या बताया गया आर्द्रता के बारे में। जब जल, जब जल पृथ्वी एवं विभिन्न जलाशयों से वाष्पित होता है, पृथ्वी से और बहुत सारे जलाशयों से वाष्पित होता है, तो यह जलवाष्प बन जाता है, जलवाष्प बन जाता है। वायु में किसी भी समय जलवाष्प की जो मात्रा होती है उसे आर्द्रता बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आर्द्रता वहां पर ज़्यादा है, वहां पर आर्द्रता कम।
जब वायु में, जब वायु में जलवाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है तो उसे हम आर्द्र दिन कहते हैं। क्या कहते हैं कि आर्द्र दिन है। जैसे जैसे वायु गर्म होती जाती है इसकी जलवाष्प धारण करने की क्षमता बढ़ती जाती है और इस प्रकार यह और अधिक आर्द्र हो जाती है। आर्द्र दिन में कपड़े सूखने में काफ़ी समय लगता है, ज़्यादा समय लगेगा ना क्योंकि नमी होती है और हमारे शरीर में पसीना आसानी से नहीं सूखता और हम असहज महसूस करते हैं। हम लोग क्या बोलते हैं कि बहुत ही ज़्यादा आर्द्र है, क्या बहुत ही ज़्यादा आर्द्र है। उसके बारे में आप, उसके बाद आपसे बताया गया जब जलवाष्प ऊपर उठता है, जब जलवाष्प ऊपर उठता है तो यह ठंडा होना शुरू हो जाता है। जलवाष्प संघनित होकर ठंडा होकर जल की बूंद बनाते हैं और जब ऊपर की तरफ उठते हैं तो ये ठंडे होने लगेंगे, ऊपर की तरफ जाने पर ठंडे होंगे और बूंद बनाकर जल की बूंद बनाते हैं। बादल इन्हीं जल बूंदों का एक समूह है और जो बहुत सारी बूंदें बन जाती हैं ऊपर की तरफ जलवाष्प को उठने पर वो ठंडा होंगे और ठंडे होने के बाद जब बूंद बनाएंगे तो उन बूंदों का जो समूह होता है, उन बूंदों का जो समूह होता है उसे ही हम बादल बोलते हैं। जब जल की ये बूंदें जब बहुत ही ज़्यादा भारी हो जाएंगी तो क्या करेंगी, फिर नहीं तैर नहीं पाएंगी वायु में। भाई जब तक ये आसमान में तब तक हम बोल रहे हैं कि तैर रही है ना, आसमान में क्या कर रही हैं, तैर रही हैं, लेकिन जब ये ज़्यादा भारी होती जाएंगी तो फिर ये तैर नहीं पाएंगी, ठीक है। तब ये वर्षण के रूप में नीचे आती है, वर्षण के रूप में नीचे आती है और इसी वर्षण को वर्षा बोलते हैं। इसी वर्षण को क्या बोलते हैं, वर्षा। आकाश में उड़ते हुए जेट हवाई जहाज अपने पीछे सफ़ेद पद चिन्ह छोड़ते हैं। इनके इंजनों से निकलती नमी संघनित हो जाती है। वायु के गतिमान न रहने की स्थिति में संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है, ठीक है। तो जैसे आप देखते होंगे कभी-कभी जहाज़ें वगैरह जाती हैं जो बहुत बड़ी टाइप में होती है ना, हवाई जहाज़ हम बोल सकते हैं, तो जब ये निकलती है तो पीछे की तरफ सफ़ेद पथ बन जाते हैं ना, हम कहते हैं कि देखिए इस तरीके से हम बोल देते हैं कि धुआं टाइप का निकल रहा है, ठीक है। तो वो क्या होता है, इंजनों से निकली नमी जो होती है वो संघनित होती जाती है, जो नमी निकलती है वो संघनित होती जाती है और वायु के गतिमान न रहने की स्थिति में, वायु गतिमान नहीं होती है या संघनित नमी कुछ देर तक पथ के रूप में दिखाई देती है। पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण, पृथ्वी पर ये पॉइंट नोट करना है, पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है। ज़्यादातर भौम जल वर्षा जल ही से प्राप्त होता है। पौधे जल संरक्षण में मदद करते हैं। जब पहाड़ी पार्श्वों से पेड़ काटे जाते हैं, वर्षा जल अनावृत पहाड़ों से नीचे बहता है एवं निचले इलाकों में बाढ़ का कारण बनता है। क्रियाविधि आधार पर वर्षा के तीन प्रकार बताए गए हैं, तो ये तीनों आपको याद रखने हैं, संवहनी, पर्वतीय और चक्रवाती। चक्रवाती, पर्वतीय और संवहनी, ये तीनों वर्षाएं आपको याद रखनी। ये तीनों पॉइंट आपको अच्छे से पता होने चाहिए क्योंकि ये तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद, इसके बाद हम क्वेश्चंस पर आते हैं और देखते हैं कुछ क्वेश्चंस हमें बताए गए हैं। सबसे पहला आपसे क्वेश्चन पूछा गया है वायुमंडल क्या है। वायुमंडल के बारे में आपसे पूछा गया है कि वायुमंडल को आप कैसे डिफाइन करेंगे, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया तो देखिए पृथ्वी के चारों तरफ जो वायु का घेरा है, जो पतली चादर है, पृथ्वी के चारों तरफ जो वायु की पतली चादर है उसे ही हम वायुमंडल कहते हैं, उसे ही हम वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल का अधिकतर भाग किन दो गैसों से बना है? तो देखिए वायुमंडल में तो वैसे बहुत सारी गैस हैं, लेकिन नाइट्रोजन गैस, नाइट्रोजन गैस का परसेंटेज 78, और ऑक्सीजन गैस का परसेंटेज ट्वेंटी वन है। और बाकी जो कितना हो गया, एट वन नाइन और सेवन टू नाइन, एक परसेंट बचा। एक परसेंट में सारी गैसें आती हैं तो सर्वाधिक परसेंटेज किसका हुआ, नाइट्रोजन का। नाइट्रोजन का परसेंटेज यहाँ पर क्या हो जाएगा सबसे ज़्यादा, क्योंकि नाइट्रोजन का परसेंटेज सेवेंटी एट है, नाइट्रोजन का परसेंटेज सेवेंटी एट है। वायुमंडल में कौन सी गैस हरित ग्रह प्रभाव पैदा करती है, ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए हम सी ओ टू बोलेंगे, सी ओ टू बोलेंगे। मौसम किसे कहते हैं, ठीक है, तो दिन प्रतिदिन होने वाले वायुमंडल के तापमान तथा दाब में को हम क्या बोलते हैं, जो दाब होता है और वायुमंडल का जो तापमान होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, मौसम बोलते हैं। वर्षा के तीन प्रकार, तो देखिए चक्रवाती वर्षा आपको बताई गई है, पर्वतीय वर्षा आपको बताई गई है और संवहनी वर्षा आपको बताई गई है। ठीक है, नेक्स्ट बोला गया है वायुदाब क्या है, वायुदाब क्या है, वायुदाब को आप कैसे परिभाषित करेंगे, तो वायु के द्वारा लगाया गया भार, वायु के द्वारा लगाया गया भार या वायु के द्वारा लगाया गया दाब वायुदाब कहलाता है, वायुदाब कहलाता है। इसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं। बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी गैस हमें सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाती है, तो ozone, ozone gas, ozone gas याद रखना है आपको। वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत है क्षोभ मंडल, क्योंकि सभी गैसें इसी में है, क्षोभ मंडल में ही है। वायुमंडल के निम्न परतों में कौन सी बादल विहीन है, समताप मंडल को बताया गया है ना, मौसम से विहीन होती है तो बादल विहीन भी बोलेंगे। वायुमंडल की परतों में जब हम ऊपर जाते हैं तब वायुदाब घटता है, ऊपर की तरफ जाने पर वायुदाब घटता है, पर्वतों पर वायुदाब कम होता है। जब वृष्टि तरल, जब वृष्टि तरल रूप में पृथ्वी पर आते हैं जिसे हम वृषण कहते हैं, वृषण ही क्या है, हम वर्षा बोलते हैं उसी को। ठीक है, आपसे बोला गया है अब यहाँ पर स्तंभों को मिलान करना है, क्या करना है, मिलान। तो देखिए व्यापारिक पवनों का क्या मतलब हुआ, अस्थायी पवन, व्यापारिक पवन, अस्थायी पवन। लू किसे कहते हैं, जो स्थानीय पवन होती है, अस्थायी नहीं स्थानीय पवन। मानसून क्या है, मानसून है मौसमी पवन। मानसून का क्या मतलब है, जो उस मौसम की पवन होती है उसी के हिसाब से, तो मानसून को हम मौसमी पवन और पवन की क्षैतिज गति, ठीक है, पवन क्या है, पवन की क्षैतिज गति, ठीक है, पवन किसे कहते हैं, जो क्षैतिज गति होती है वायु की, उसी को हम क्या बोलते हैं, पवन बोलते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस चैप्टर को भी कंप्लीट कर दिया है। आप क्या करिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और नोट्स बनाते चलिए। एक आपको नोट कॉपी लेनी है, उसी में आप क्या करेंगे, सिक्स की GEOGRAPHY और सेवेंथ की, सेवेंथ की भी GEOGRAPHY को लिखते चलेंगे। और आपको NCERT से पूरी बुक नहीं लिखनी है, सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट ही लिखने हैं, जितना हाईलाइट किया गया है उतना आपको लिखना है। फिगर को आपको समझ कर किसी न किसी तरीके से नोट कर लेना है। इस तरीके से सिक्स की NCERT को कंप्लीट करने के बाद हम लोग सेवन की, सेवेंथ की NCERT को कंप्लीट कर रहे हैं। इसी तरीके से एक एक क्लास को कंप्लीट करते रहेंगे। बस आपको क्या करना है, नोट्स बनाते चलना है और रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे सिक्स में जो भी चैप्टर आपको सबसे पहला चैप्टर बताया गया था वो आपको याद होना चाहिए। उन चीज़ों को क्या करना है, आपको रिवाइज करते रहना है। रिवाइज जब आप करेंगे तो आप किसी भी पॉइंट को भूलेंगे नहीं।
इसको पढ़ने के बाद आपको NCERT बुक पढ़ने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर आपको कुछ नया नहीं मिलने वाला। यहाँ पर जो भी NCERT की बुक है वहीं से बिल्कुल पढ़ाया जा रहा है, नहीं कुछ ऐड करते हैं हम, नहीं तो कुछ रिमूव किया जाता है। पूरा बुक टू बुक पढ़ाया जाता है जिससे कोई भी पॉइंट आपको मिस ना हो। और अगर आपने सिक्स टू ट्वेल्थ तक NCERT GEOGRAPHY कंप्लीट कर लिया तो आपको GEOGRAPHY बहुत ही ईजी लगने लगेगा। और दूसरा जो पॉइंट है, आपको डर नहीं लगेगा, आपको GEOGRAPHY में इंटरेस्ट हो जाएगा, आप GEOGRAPHY हमेशा पढ़ना चाहेंगे और यूपीएससी जैसे एग्ज़ाम में बहुत सारे क्वेश्चन आप कर सकेंगे, क्योंकि जो ज़्यादातर क्वेश्चन है, ज़्यादातर क्वेश्चन हमें यहीं से मिलते हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन जो भी बनते हैं वो NCERT से बनाए जाते हैं। चौथा चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जो हम चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चन करते हैं उन क्वेश्चनों से हमें ये पता चलता है कि हमारी तैयारी कैसी चल रही है, जो भी हमने चैप्टर में पढ़ा है, चैप्टर में पढ़ने पे सारी चीज़ें हमारी समझ में आई हैं या नहीं, और कोई भी पॉइंट अगर नहीं समझ में आता तो हमें पता चल जाता है कि हमें इसका आंसर नहीं आ रहा है, मतलब इस टॉपिक को हमने अच्छे से नहीं पढ़ा। और वीडियो को आप बैक करके फिर से उन्हीं चीज़ों को पढ़ सकते हैं। क्लास सिक्स की NCERT को आप रिवाइज़ करते रहिए, वीडियो से भी रिवाइज़ करते रहिए, कोशिश करिए कि ज़्यादा अपने नोट्स से करें और नोट्स को बिल्कुल शार्ट फॉर्म में लिखें। अगर आप मैथ पढ़ना चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल पर CLASS 10 मैथ की प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां से आप जाकर टेंथ की मैथ पढ़ सकते हैं और नाइन्थ की भी मैथ पढ़ सकते हैं। हमारे चैनल पर टेंथ की सिविक्स और GEOGRAPHY को भी कंप्लीट कर दिया गया है और इकोनॉमिक्स को भी कंप्लीट कर दिया गया है। तो नाइन्थ और टेंथ का लगभग लगभग सिलेबस काफ़ी कंप्लीट कर दिया गया है। अब हम लोग सिक्स सेवेंथ पे आ रहे हैं और ये जो GEOGRAPHY की सीरीज चलाई गई है ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए चलाई गई है। Thank you class.